अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आज हम शुरू करते हैं सेवन्थ स्टैंडर्ड यानी सातवीं जमात का चैप्टर नंबर अठारह। सबक का नाम है परिंदों का शैदाई। तो चलिए शुरू करते हैं।
चलो चलो लंच टाइम। अरे तुझे क्या हुआ?
आज ना मैं अपना लंच भूल गया। स्कूल का फ़र्स्ट डे और तू लंच ही भूल गया।
<laughs> बस इतनी सी बात, अभी लंच बना देते हैं। ये ले मेरा नैपकिन और स्पून।
अरे मेरा रोल भी है।
ट्राई नूडल्स एकदम मस्त बने हैं। ये सब खुद ही ठूसेगा या इधर भी देगा?
क्या सिखाया था? घर के अंदर और घर के बाहर?
हैंड वॉश सैनिटाइजर। एक मिनट, मैं भी कुछ लाया हूँ। खाने से पहले ये लो।
वन टू थ्री, जर्म से हो फ्री।
खाना हो या मस्ती हो, घर हो या बाहर हो।
सितंबर का आखिरी हफ्ता था। दिन के तीसरे पहर जब सूरज ढल चुका था, धूप की शिद्दत यानी ज़्यादती कम और शाम सुहानी थी। सालिम ने बाग का रुख किया, यानी बाग की तरफ मुँह किया, यानी बाग की तरफ रवाना हुआ। घर के करीब ही घने बाग में पहुंचकर वो अपनी आदत के मुताबिक कुदरती मनाजिर, मनाजिर जो है मंजर की जमा है, मंजर यानी सीन या दृश्य में खो गया, कुदरती मनाजिर में खो गया। बचपन से उसको पेड़ पौधे, नदी नाले, आसमान और पहाड़, चरिंद और परिंद बहुत अच्छे लगते थे। रंग बिरंगी, छोटी बड़ी, हसीन और ख़ूबसूरत चिड़ियों से उसको ख़ास दिलचस्पी थी। वो अक्सर देर तक खुले आसमान में परवाज़ करती हुई यानी उड़ती हुई चिड़ियों को गौर से देखा करता, देखता। कोयल, मोर, पपीहा, हंस, बुगला, बया, हुड़हुड़, मैना और तोता वगैरह की आवाज़ों और रंगों में खो जाता। एक दफ़ा नन्हा नन्हे सालिम ने एक परिंदा मार गिराया। परिंदे को हाथ में उठाते ही उसकी सारी खुशी गुम हो गई। ये क्या, उसके सीने पर तो जर्द लकीर हैं, जर्द मतलब लाल सी लकीर हैं। सालिम अली को अपनी हरकत पर बहुत अफसोस हुआ। इस वाक़े ने सालिम अली की चिड़ियों से मोहब्बत और दिलचस्पी को बढ़ा दिया। अब वो हर वक्त चिड़ियों में ही गुम रहता। उसका ज़्यादातर वक्त मैदानों, खेतों, बागों और पहाड़ों में गुज़रता। सुबह सवेरे बागों को जाना और शाम ढलने के बाद वापस आना सालिम अली का मामूल बन गया। मामूल मतलब आदत बन गई। अब उसे तरह तरह की चिड़ियों की पहचान हो गई थी। यहाँ तक कि वो तरह तरह की चिड़ियों की आवाज़ें पूरी खूबी के साथ निकालने लगा। चिड़ियों से सालिम अली की दिलचस्पी देखकर उनके चचा अमीरुद्दीन उसे मुंबई नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी ले गए। वहाँ सालिम अली को गाइड के अहदे पर मुकर्रर कर दिया। अहदे मतलब पोस्ट या पद पर मुकर्रर कर दिया, नियुक्त कर दिया। वहाँ उसको बहुत करीब से चिड़ियों को देखने का मौका मिला। सालिम अली को बर्मा और जर्मनी जाने का भी इत्तेफाक हुआ, यानी वहाँ जाने का भी उन्हें मौका मिला। वहाँ की चिड़ियों ने सालिम अली का दिल मोह लिया। दिल मोह लेना मतलब दिल को भा गई। उन्होंने परिंदों का बगौर मुताला किया, यानी गौर से, बगौर मतलब गौर से, ध्यान से, मुताला मतलब स्टडी की और उनके बारे में तफसीलात जमा की। तफसील मतलब होता है विवरण और आ, मतलब विस्तृत विवरण उन्होंने जमा किया, तफसीलात, तफसील की जमा है। सालिम अली 12 नवंबर अट्ठारह सौ बानवे को मुंबई में पैदा हुए। वो ज़्यादा तालीम याफ्ता नहीं थे, यानी ज़्यादा तालीम हासिल किए हुए नहीं थे, मगर परिंदों से बेपनाह मोहब्बत और गहरी दिलचस्पी ने सालिम अली को दुनिया का एक माहिर परिंद बना दिया, यानी जो बर्ड्स पर एक्सपर्ट्स होते हैं ऐसा उन्हें बना दिया। सालिम अली ने सालिम अली ने परिंदों पर कई किताबें तहरीर की। तहरीर की मतलब लिखी। उन्हें पूरी दुनिया में शोहरत हासिल हुई। शोहरत मतलब पॉपुलैरिटी हासिल हुई, यानी पूरी दुनिया में वो फेमस हुई, प्रसिद्ध हुई। और बेशुमार इनामात और तगमे मिले। इनामात मतलब इनाम की जमा है, बहुत बेशुमार यानी बहुत सारे, बेशुमार से मतलब है जिनकी गिनती करना मुमकिन ना हो। बेशुमार इनामात, इनाम उन्हें, और तगमे मतलब होता है मेडल उन्हें मिले। यूनिवर्सिटियों ने भी उन्हें एजाज़ी सनद दी। एजाज़ी मतलब सम्मान, सम्मान के लिए जो इज़्ज़त के साथ जो सनद दी जाती है, सनद मतलब डिग्री या सर्टिफिकेट जो दिए जाते हैं वो उन्होंने यूनिवर्सिटी ने भी उन्हें दी। हुकूमत हिंद ने उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में पद्म भूषण और उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में पद्म विभूषण के कौमी एजाज़ात से नवाजा। ये जो अच्छे काम करने वाले लोग होते हैं, उन्हें ये एजाज़ मतलब सम्मान जो है या इनाम ये पद्मश्री और पद्म भूषण दिए जाते हैं इंडिया गवर्नमेंट की तरफ से, हुकूमत हिंद की जानिब से। इनाम में हासिल करने वाले पाँच लाख रुपए सालिम अली ने अपनी तरक्की के ज़िम्मेदार इदारे को अतिया के तौर पर दे दिए, लेकिन उन्होंने जो पाँच लाख रुपए मिले उन्हें, वो भी उन्होंने अपनी तरक्की के जो ज़िम्मेदार इदारे थे, जिन जिन इदारों से उन्होंने तरक्की हासिल की थी, उनको अतिया के तौर पर यानी इनाम के तौर पर दे दिए। इदारा मतलब होता है संस्था कोई भी। परिंदों का ये शैदाई उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में इस दुनिया से रुखसत हो गया। रुखसत मतलब जुदा हो गया, यानी दुनिया उन्होंने छोड़ दी, यानी कि उनका इंतकाल हो गया। उस वक्त उनकी उम्र इक्यानवे साल थी। जिस वक्त उनका इंतकाल हुआ उस वक्त उनकी उम्र इक्यानवे साल थी। तो बच्चों, ये चैप्टर आपका कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्लासेस में हम जो हैं इनके सवाल जवाब और एक्सरसाइज लेंगे। और बच्चों, जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, बराए करम चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि आने वाले वीडियोस में हम सवाल जवाब के साथ साथ मॉडल टेस्ट पेपर भी डालेंगे, जो आपके इम्तिहान की तैयारी में बेहद मुफीद साबित होंगे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।